आखिर क्या है matavaishnodevi और प्रभु sriram जी की प्रेम कहानी? आखिर क्यों matavaishnodevi भगवान sriram से विवाह करना चाहती थी? वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं और कमेंट में जय sriram अवश्य लिखें और जय मां वैष्णो देवी भी जरूर लिखें। जम्मू के त्रिकूट पर्वत पर matavaishnodevi की एक भव्य गुफा बनी हुई है और इस गुफा में प्राकृतिक रूप से तीन छोटी-छोटी पिंडियां बनी हुई हैं। यह तीनों पिंडियां देवी सरस्वती, माता काली और माता लक्ष्मी जी की है। matavaishnodevi की यात्रा करने वाले सभी भक्तों को इस गुफा में से होकर इन पिंडियों के दर्शन करने होते हैं और इस गुफा को matavaishnodevi की गुफा कहा जाता है। वास्तव में यहाँ matavaishnodevi की ना ही कोई मूर्ति स्थित है और ना ही कोई छवि, बल्कि कहा जाता है कि यहाँ matavaishnodevi अदृश्य रूप में मौजूद हैं और इसी वजह से इन्हें वैष्णो देवी तीर्थ कहा गया है। लेकिन आखिर matavaishnodevi और प्रभु sriram की प्रेम कहानी किस वजह से जुड़ी हुई है? क्या मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु sriram जी ने matavaishnodevi से प्रेम किया था क्या? आज तक matavaishnodevi Trikut पर्वत पर भगवान sriram का इंतजार कर रही हैं। इसके पीछे एक खास पौराणिक कथा है जो मार्कंडेय पुराण में बताई गई है। यह कथा भगवान sriram और माता त्रिकुटा की प्रेम कथा है। बताया जाता है कि माता त्रिकुटा इस गुफा में अदृश्य रूप से प्रभु sriram का इंतजार कर रही है, क्योंकि प्रभु sriram ने माता त्रिकुटा को वचन दिया था कि लंका से लौटते समय इधर से ही आऊंगा। मार्कंडेय पुराण के अनुसार त्रेता युग में जब भगवान sriram का जन्म हुआ था, तब इस समय भगवान विष्णु के एक अंश से दक्षिण भारत के रामेश्वरम के तट पर पंडित रत्नाकर जी के घर पर हुआ था। लेकिन कन्या के जन्म से पहले ही पंडित रत्नाकर जी ने प्रभु से वचन लिया था कि यह कन्या जो कुछ भी करेगी उसे रोका नहीं जाएगा और इस कन्या का नाम त्रिकुटा रखा गया। जब यह कन्या नौ वर्ष की हो गई थी तब इन्हें पता चला कि भगवान विष्णु ने राम के रूप में अवतार लिया है और तभी देवी त्रिकुटा ने अपने पिता की आज्ञा लेकर समुद्र के किनारे प्रभु sriram की एक प्रतिमा बनाकर और उन्हें अपना पति मानकर भक्ति शुरू कर दी थी। और जब रावण ने माता और जब रावण ने माता सीता का हरण किया तब भगवान sriram माता सीता को ढूंढते हुए रामेश्वरम के तट पर पहुंचे। तब प्रभु sriram और देवी त्रिकुटा की पहली मुलाकात हुई और जब प्रभु राम के दर्शन माता त्रिकुटा ने किया तो उन्हें पति रूप में प्राप्त करने का वचन प्रकट किया। तो प्रभु sriram ने उनसे कहा कि मैं संसार में एक पत्नी व्रत रहने का वचन दिया है और मेरा विवाह सीता से हो चुका है और यहां मैं अपनी पत्नी सीता को रावण के कैद से मुक्त करवाने के लिए आया हूं और इसीलिए मैं आपसे विवाह नहीं कर सकता।
लेकिन देवी त्रिकुटा अपने वचन पर अड़ी रही और जब बहुत प्रार्थना करने के बाद प्रभु sriram उनका उत्तर नहीं दे पाए तो प्रभु sriram ने देवी त्रिकुटा से कहा कि अभी वह अपनी पत्नी को मुक्त करने लंका जा रहे हैं, लेकिन जब रावण को परास्त कर कर और माता सीता को लंका से लेकर यहां पहुंचेंगे और अगर लंका से लौटते समय उनके पास आएंगे, तब यदि देवी त्रिकुटा sriram को पहचान लेती हैं तो वह उनसे विवाह कर लेंगे। और प्रभु sriram का यह वचन सुनकर देवी त्रिकुटा प्रसन्न हो गई और तपस्या में लीन होकर प्रभु sriram के आने का इंतजार करने लगी। और लंका से वापस आने पर प्रभु sriram ने अपने वचन का पालन किया और देवी त्रिकुटा के पास आए। लेकिन भगवान sriram की माया के वजह से देवी त्रिकुटा उन्हें पहचान नहीं पाई। तब भगवान sriram ने देवी त्रिकुटा को वचन याद दिलाया, लेकिन तभी देवी त्रिकुटा दुख से भर गई और उनके दुख को दूर करने के लिए प्रभु sriram ने उनको बताया कि देवी त्रिकूट पर्वत पर एक दिव्य गुफा मौजूद है और इस गुफा में तीनों महाशक्तियां माता काली, माता महालक्ष्मी और माता सरस्वती विराजमान हैं। और यदि देवी त्रिकुटा वैष्णवी के रूप में उस गुफा में जाकर यदि उनकी प्रतीक्षा करती है तो जब वह कल्कि रूप में कलयुग में अपना अंतिम अवतार लेंगे तब वह उनसे विवाह जरूर करेंगे। तब तक वह भक्तों की मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे। भगवान sriram ने हनुमान जी को भी उनके साथ उनकी रक्षा के लिए रहने का वचन दिया, इसीलिए हनुमान जी को भी अजर अमर माना जाता है। तो भक्तों, कैसी लगी आपको आज की हमारी यह कहानी? जल्द ही लेकर आएंगे आपके लिए नई कहानी लेकर। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।